साथियों, आप लोग शेयर मार्केट का काम कर रहे हैं या फिर कोई बीमा पॉलिसी का काम कर रहे हैं कि उसमें इंस्टॉलमेंट कितनी है, कुछ इस प्रकार की इंस्टॉलमेंट जिनको हमने ये देखना है कि इसकी इंस्टॉलमेंट कितनी है, कितने दिन बाकी रह गए, कितने दिन की इंस्टॉलमेंट है या कितने दिन हो गए, इस प्रकार की सारी कैलकुलेशन हम फाइनेंशियल फॉर्मूले से करते हैं। कौन कौन से फॉर्मूले यूज होंगे वो सारा जानेंगे इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer gyan guruji channel. तो चलिए सीख लेते हैं। इसके लिए आज हम जो फॉर्मूले बताएंगे वो हैं COUPDAYBS, COUPDAYS, COUPDAYSNC या COUPNCD। इस प्रकार से ये छह फॉर्मूले हैं। अब जैसे फॉर्मूले हैं, इनमें सबसे पहला फॉर्मूला है COUPDAYBS। इसका मतलब होता है कूपन डे बिफोर सेटलमेंट। इस प्रकार सभी का डिस्क्रिप्शन भी मैंने यहाँ पे लिखा है, जो हम फॉर्मूले के साथ साथ आपको बताते रहेंगे। अच्छा, इन सभी फॉर्मूलों का सिंटैक्स भी सेम है। आप यहाँ पे देख रहे हैं सिंटैक्स मैंने लिखा हुआ है, सेम सिंटैक्स सभी फॉर्मूलों का है, लेकिन काम सभी का अलग अलग है। इनमें पूछता है सेटलमेंट, मैच्योरिटी, फ्रीक्वेंसी और बेसिस। सभी फॉर्मूले में ये चार चीज़ें पूछता है और ये चारों चीज़ें क्या होती हैं इनको मैंने देखो यहाँ पे एक्सप्लेन किया है। जो सेटलमेंट डेट होती है वो लेनी होती है स्टार्ट डेट, मैच्योरिटी डेट होती है वो होती है एंड डेट, और frequency number of coupon pay, यानी कि जो हम पे कर रहे हैं इंस्टॉलमेंट है, जो भी हम पे कर रहे हैं वो ईयरली दे रहे हैं, हाफ ईयरली दे रहे हैं या क्वार्टरली दे रहे हैं, वो फ्रीक्वेंसी के अंदर आएगा। और बेसिस के अंदर हम किस बेस पे कैलकुलेट कर रहे हैं, 360 डेज पे या 365 डेज के ऊपर। इस फाइल को आप डिस्क्रिप्शन में से डाउनलोड भी कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। अब देखिए, सबसे पहले हम फॉर्मूला करवाते हैं आपको कूपन डेज बिफोर सेटलमेंट। इसका काम होता है लेफ्ट डेज कैलकुलेट करके बताना कि आपकी जो इंस्टॉलमेंट है, जो इंस्टॉलमेंट आपकी जा रही है, उसमें जब आपने पहले इंस्टॉलमेंट करी थी और अब जो दूसरी इंस्टॉलमेंट करनी है उसके लिए आपके पास कितने दिन और बच गए, वो लेफ्ट डेज कैलकुलेट करके बताता है। अभी मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे स्टार्ट डेट मैंने ले रखी है, एंड डेट ले रखी है, ये सेटलमेंट डेट हो जाएगी, ये मैच्योरिटी डेट हो जाएगी। उसके बाद हमने कूपन पेज के अंदर ईयरली देखना है, हाफ ईयरली देखना है या क्वार्टरली देखना है, वो हम तीनों प्रकार से चेक करेंगे क्या हमारा रिजल्ट सही आता है या नहीं आता है। नंबर ऑफ डेज हम कैलकुलेट करेंगे 365 डेज के आधार पे, ना कि 360 डेज के आधार पे, क्योंकि हमारे पास आप 360 डे कैलकुलेट करना चाहते हैं अदर कंट्री से तो वो कर सकते हैं, या इंडिया से है तो 365 डेज का पीरियड ले सकते हैं। तो यहाँ हम फॉर्मूला चलाएंगे इक्वल टू COUPDAYS B S bracket start. देखिए भाई सबसे पहले क्या मांग रहा है, सेटलमेंट। सेटलमेंट में क्या आएगा, हमारी जो स्टार्ट डेट है वो, कोमा यूज करेंगे। अब कह रहा है मैच्योरिटी, मैच्योरिटी के अंदर एंड डेट, क्लियर। उसके बाद फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी में हम मैनुअल भी लिख सकते हैं, एनुअल के लिए हम एक टाइप करें, सेमी एनुअल के लिए यानी कि हाफ ईयरली के लिए दो टाइप करें, या क्वार्टरली के लिए चार टाइप करें। मैनुअल भी लिख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे डबल क्लिक भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर हमने सेल में डाल रखा है कहीं पे तो वो सेल एड्रेस भी दे सकते हैं। कोमा यूज़ करेंगे। बेसिस के लिए हम एक नंबर लेंगे एक्चुअल, एक्चुअल, या तीन नंबर लेंगे एक्चुअल 365। बाकी के अंदर क्या है, 360 है, है ना, तो हमने 365 डेज पे करना है, तो हम एक नंबर यूज़ कर लेते हैं, ब्रैकेट क्लोज यूज़ करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। तो क्या दिखा रहा है यहाँ पे, 31 डेज लेफ्ट, यानी कि अभी जो हमारी लास्ट इंस्टॉलमेंट अब जाएगी उसके लिए 31 दिन बचे हैं। देखिए हमने स्टार्ट डेट ली है 4 जनवरी, ठीक है, तो ईयरली हमने लिया है, तो नेक्स्ट प्रीमियम कब जाना चाहिए, 4 जनवरी 2020 को जाना चाहिए, जबकि एंड डेट हमने क्या डाली है यहाँ पे, 4/12/2019। तो 4 जनवरी तक पहुँचने के लिए कितने दिन और बच गए अभी इंस्टॉलमेंट के, अभी बच गए 31 दिन और बच रहे हैं आपकी नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट के लिए। ये तो ईयरली का बच गया, 31 दिन लेफ्ट बच गए। अब देखिए यहाँ पे मैंने स्टार्ट डेट सभी सेम ली है, एंड डेट भी एज इट इज़ ऐसे कैसे ली है। अब इसको हम हाफ ईयरली कैलकुलेट करके देखते हैं। मैं इस फॉर्मूले को नीचे तक कॉपी कर देता हूँ। देखिए कॉपी कर दिया तो मतलब यहाँ पे हाफ ईयरली के लिए दो नंबर उठा लिया है ना। देखो मैं एफ टू करके यहाँ पे दिखाता हूँ, यहाँ पे सी एटीन ले रखा है यानी कि हाफ ईयरली ले रखा है, और यहाँ पे ये वाला सेल उठा लिया, और तीनों में क्या दिखा रहा है, थर्टी वन, थर्टी वन डेज दिखा रहा है। क्या यही दिखाना चाहिए? यही दिखाना चाहिए। अगर ईयरली है तो सही है, 31 दिन बच रहे हैं। हाफ ईयरली है तो भी 6 महीने की जा चुकी, नेक्स्ट 6 महीने पूरे होने में 31 दिन बचे हैं, है ना। या फिर क्वार्टरली दे रहे हैं तो 3 क्वार्टर हम दे चुके हैं, फोर्थ क्वार्टर के लिए भी 31 दिन बचे हुए हैं, तो एग्जैक्ट करेक्ट दिखा रहा है। चलो आगे और फॉर्मूले देखते हैं। आगे चलते हैं हम, यहाँ पे आता है हमारा कूपन डेज। यहाँ पे दिखाता है टोटल डेज काउंट करके कि सेटलमेंट के जो टोटल डेज हैं वो कितने हैं। जो भी हमारी इंस्टॉलमेंट है, चाहे हमने ईयरली है या हाफ ईयरली है, क्वार्टरली है, उसके टोटल डेज। तो हम यहाँ पे यूज़ करते हैं formula equal to COUPDAYS bracket start करेंगे। आप यहाँ पे देखिए इसका सिंटैक्स, आर्गुमेंट के अंदर सेम वही चीज़ें दिखा रहा है ना, सेटलमेंट, मैच्योरिटी, फ्रीक्वेंसी और बेसिस। सेटलमेंट में हमने वो स्टार्ट डेट लेनी है, कोमा एंड डेट लेनी है, उसके बाद फ्रीक्वेंसी एनुअल या सेमी एनुअल, तीनों हम यूज़ करके देख रहे हैं। देखो तीनों मैंने डाली हुई है तो ये सेल एड्रेस दे देंगे ताकि तीनों पे अलग अलग आ जाए। कोमा वन हम यूज़ कर रहे हैं, है ना, या वन नहीं ले रहे तो हम यहाँ पे डबल क्लिक कर रहे हैं तब भी वन ही आ रहा है। ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस कर लेंगे। तो जो टोटल डेज हैं सेटलमेंट के जो हम ईयरली दे रहे हैं वो कितना आ रहा है, 365 डेज की हमारी सेटलमेंट डेट है। और सभी की अलग अलग हम देखेंगे तो यहाँ पे देखो एक सौ बयासी डेज की है, यहाँ पे 90 डेज की है। क्यों? क्योंकि ये ईयरली है 365 डेज, ये हाफ ईयरली है तो 6 मंथ्स के 182 डेज, और ये क्वार्टरली है तो 3 मंथ्स के 90 डेज। राइट, नेक्स्ट फॉर्मूला चलते हैं। अब आता है COUPDAYSNC. ये फॉर्मूला कैलकुलेट करके दिखाएगा रिमेन डेज, यानी कि calculate the number of days from the settlement date to the next coupon rate. तो रिमेनिंग डेज कितने हो गए ईयरली या हाफ ईयरली या क्वार्टरली, उसके लिए फॉर्मूला हम यूज करते हैं coupon day S N C, bracket start, same arguments हैं वही हम फटाफट डाल देते हैं, start date, end date and coupon number and basis में 1, ब्रैकेट क्लोज एंड एंटर। अब इसको फटाक से नीचे तक फिल कर लेते हैं और समझ लेते हैं। 364 डेज यानी कि रिमेनिंग डेज हमारे कितने, देखिए अभी 31 डेज हमारे लेफ्ट रह गए थे यहाँ पे, जो हमने लेफ्ट डेज निकाले थे 31 डेज निकाले थे। अब ईयरली में से तो 365 में से 31 अगर हम लेस करते हैं तो कितने रिमेनिंग रह गए, 364। इसी प्रकार हाफ ईयरली में हमारे 31 लेफ्ट डेज थे और टोटल डेज होते हैं एक सौ बयासी, तो एक सौ बयासी में से हमने 31 लेस कर दिए तो कितने बच गए, एक सौ इक्यावन। सिमिलरली यहाँ भी, करेक्ट। आगे चलते हैं, अब फॉर्मूला आता है COUPNCD. इसका मतलब होता है नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट डेट, कि हमारी जो इंस्टॉलमेंट डेट है हमने आज पे करा है तो नेक्स्ट डेट क्या होगी। तो फॉर्मूला क्या डिस्प्ले करेगा, ये करेगा represent the next coupon date. एक बार लगा के देखते हैं हम यहाँ पे equal to coupon NCD, bracket start करेंगे, वही सेटलमेंट, मैच्योरिटी, फ्रीक्वेंसी And basis bracket close, enter press करेंगे तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे आ गया नंबर्स। चलो इसको नीचे तक फिल कर देते हैं। ये जर्नल फॉर्मेट है, इसको हम डेट फॉर्मेट में चेंज करेंगे तो ऊपर चलेंगे यहाँ पे और जर्नल की बजाय हम इसको कर देंगे डेट फॉर्मेट के अंदर, और डेट फॉर्मेट हमने कंप्लीट देखना है तो इसका और फॉर्मेट हम चेंज करेंगे। हम यहाँ से चले जाएंगे मोर नंबर्स फॉर्मेट, यहाँ पे जाएंगे कस्टम और D D M M Y Y दिख रहा है, इसको हम वाई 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 कर देंगे और ओके कर देंगे तो पूरी डेट नज़र आ जाएगी। तो नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट डेट क्या आएगी, चार बारह दो हज़ार उन्नीस। तो ये तो गलत आ गया है ना, जबकि आना चाहिए चार एक दो हज़ार बीस। नहीं, ये गलत नहीं है, ये सही आया क्योंकि हमने एंड डेट ये लिया। देखिए नेक्स्ट को देखिए आप, ये चार बारह को एक साल पूरा कर रहा है, यहाँ पे चार छः को छः महीने पूरे कर रहा है, जबकि पाँच महीने बाद ही पूरे कर रहा है ना। तो ये जो एंड डेट है इसके हिसाब से इसने कैलकुलेट किया है। अगर हम यहाँ पे डेट चेंज कर दे, मैं यहाँ पे करता हूँ पूरी ईयरली, मैं कर देता हूँ चार एक दो हज़ार बीस और इस डेट को मैं नीचे तक फिल कर देता हूँ, कंट्रोल डी। Then अब देखिए सभी की डेट आपको एक्यूरेट मिलेगी। ये चाहे हम हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट हो चाहे क्वार्टरली इंस्टॉलमेंट हो। देखिए हाफ ईयरली के अंदर हमारी चार जनवरी के बाद नेक्स्ट डेट क्या होगी, वो होगी चार जुलाई दो हज़ार उन्नीस। इसी प्रकार चार जनवरी दो हज़ार उन्नीस के बाद जो क्वार्टरली डेट आएगी इंस्टॉलमेंट की, वो आएगी चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस। सही चल रहा है, चलो आगे चलते हैं। आगे आता हमारा कूपन नंबर। कूपन नंबर दिखाता है हमारी टोटल इंस्टॉलमेंट, यानी कि how many instalment in a period. हमने एक पीरियड में यानी कि एक साल में कितनी इंस्टॉलमेंट देनी है। तो यहाँ पे आप देख ही रहे हैं जो कूपन पे है भाई, एक साल में यहाँ पे ईयरली करेंगे तो एक, हाफ ईयरली करेंगे तो दो इंस्टॉलमेंट और क्वार्टरली करेंगे तो चार इंस्टॉलमेंट। यही आंसर आना चाहिए। चलो चेक कर लेते हैं। Equal to coupon number bracket start करके फटाफट हम यहाँ पे इसके आर्गुमेंट फिल कर देते हैं, एक दो तीन and one, bracket close, enter. कितना आ गया, अगर ईयरली इंस्टॉलमेंट है हमारी तो टोटल नंबर्स कितने आ गए इंस्टॉलमेंट के, एक। इसी को नीचे तक हम फिल कर दें, सही आ गया, यही सही है था हमको और यही आ गया। अब आगे चलते हैं, लास्ट है हमारा कूपन पीसीडी। ये रिप्रेजेंट करता है प्रीवियस कूपन डेट को। तो कूपन पीसीडी क्या करेगा, प्रीवियस इंस्टॉलमेंट डेट दिखाएगा। चलो देख लेते हैं पहले वाली इंस्टॉलमेंट डेट कौन सी, जो हमारी ये है, इससे पहले की कौन सी है इंस्टॉलमेंट डेट। तो हम करेंगे इक्वल कूपन PCD bracket start, settlement, maturity, frequency and basis, same हमने आर्गुमेंट फिल कर दिया, एंटर प्रेस कर देंगे, फिर से वही नंबर आ गया। इसको भी हमको डेट फॉर्मेट में चेंज करना पड़ेगा, पहले इसको नीचे तक फिल कर लेते हैं। अब नंबर्स फॉर्मेट के बजाय हम इसको कर देंगे डेट के अंदर और फुल लॉन्ग डेट चाहिए तो वही हम नंबर्स में जाके कस्टम और वाई वाई और जोड़ देंगे। ओके, देखिए नेक्स्ट जो डेट होगी हमारी इंस्टॉलमेंट डेट, वो क्या होगी इस एंड डेट के हिसाब से, वो होगी 4/12/2018। और यदि हमारी ये एक साल की पूरी करते हैं, इसको हम, हम करते हैं 4/1/2020, तो नेक्स्ट आ जाएगी हमारी इससे प्रीवियस वाली, वो आ जाएगी 4/1/2019, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। अगर एंड डेट हमने एक्यूरेट ले ली है एक साल की, तो प्रीवियस डेट हमारी ये दिखाएगा। अगर ये डेट हमने इससे बीच की डाल रखी है तो प्रीवियस डेट पिछले साल की दिखाएगा। राइट, छः के छः फॉर्मूले क्लियर, छः ही फॉर्मूले थे। तो इसी प्रकार और अच्छे अच्छे फॉर्मूले लेकर के नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं।
I hope video आपको जरूर अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट्स में बताएं, हमारे वीडियोस को हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।